हेलो दोस्तों आपका स्वागत है सिरियस्ली स्ट्रेंज में यह एक ऐसा चानल है जहां हम आपको दुनिया के अजीबों गरीब लोगों घटनाएं किस्से और अनुभवों को बताते हैं इसे दुनिया में है यह नौ अजब गजब औरते जानने के लिए जुड़े रहे सिरियस्ली स्ट्रेंज के साथ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए आपके कमेंट का हमें इंतिजार रहता है इसे दुनिया में है यह नौ अजब गजब औरते जिस दुनिया में हम और आप रहते हैं, उसे दुनिया में ये अजब गजब नौ अरते भी रहती हैं आपके लिए यकिन करना शायद थोड़ा मुश्किल होगा, तो आईए जानते हैं इनके बारे में सबसे पहली है बेसन, जिने मायरा हिंस के नाम से भी जाना जाता है जाहिर है कि ब्रेस्ट बढ़ाने के लिए उन्होंने इंप्लांट का सहारा लिया है उनको अपने ब्रेस्ट के लिए मिलने वाली एटेंशन बहुत भाती है बस उन्हें अपनी फिटिंग के कप्रे ढूणने में दिक्कत होती है है ना सिरियस्ली स्ट्रेंट? आप जीने देख रही है वो है कैथी जंग कैथी जंग ने सबसे पतली कमर की लिए लगातार बारा सालों तक कॉर्सेट को अपने शरी से अलग ही नहीं किया इससे उनकी कमर का साइस पंदरा इंच हो गया कुईन ओफ हार्स के नाम से मशूर कैथी सबसे पतली कमर की वर्ल्ड रेकॉर्ड होल्डर है क्रिपया आप ऐसा कुछ करने के बारे में न सोचे क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक है आईए अब जानते हैं तिसरी महिला के बारे में एरिका एर्विन उर्फ एमेजन इव दुनिया के सबसे लंबी ट्रांसजेंडर मॉडल्स में से एक है चतिश वर्षिय इव छे फूट आठ इंच लंबी है इव की लाइफ में एक टफ स्टेज तब आई थी जब फिटनेस कॉंशिस इव साइज जीरो के चकर में मरते मरते बची थी लेकिन इस घटना से उन्हें सबक मिला और आज एरिका पर्सनल ट्रेनर है और बॉड़ी इमेज सवाने में दूसरों की मदद करती है आपने उनको अमरिकन होरर स्टोरी फ्रिक शो में भी देखा होगा जी हाँ ये थी एरिका एर्विन है ना बल्कुल सीरियसली स्ट्रेंज ऐसे और महिलाओं के बारे में देखने के लिए जुड़े रहे चाती महिला जूलिया गुरुसे जूलिया गुरुसे की जिंदेगी आम लोगों की तरह ही थी जब तक कि 35 साल की उम्र में वो पॉर्फोरिया नामक विमारी से पिडित नहीं हो गई इस विमारी में सूरज की रोशनी से तोचा पर चाले पढ़ जाते हैं फिर ये चाले उम्र भर के लिए निशान छोड़ जाते हैं अपनी दोस्त की सला पर इन निशानों को छिपाने के लिए जूलिया ने टैटू का सहारा लिया और आज हालत यह है कि उनकी 95 प्रतिशत बॉड़ी टैटू से कवर्ड है और इस वज़े से उन्होंने वर्ल्ड एकॉर्ड भी कायम कर लिया है जी हाँ दोस्तों आप जो तस्वीर देख रहे हैं वो जूलिया ग्रोसे की है जिनकी बॉड़ी 95 प्रतिशत टैटू से कवर्ड है असल जिन्दगी की रेपुन्जल आशा मंडेला की बालो की लंबाई 19 फीट से जादा है जो कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं 2008 में आशा ने सबसे लंबे बालो का विश्वर रिकॉर्ड तोड़ा था आपको ये जानकर और रहरानी होगी की आशा को कैंसर डिटक्ट होने के बाद उन्होंने ये कारनामा कर दिखाया इसके लिए उन्हें 25 साल का समय लगा और कैमो थेरपी ट्रीटमेंट के बावजूद उन्होंने अपने बालो को इस तरह मिंटेन करके रखा आसानी से समवारने के लिए आशा अपने बालो को ड्रेड लॉक्स में बाट कर रखती है आईए आप जानते हैं अगली अजब गजब औरत मैंडी सेलर्स मैंडी सेलर्स एक ऐसी दुरलग जन्मजाद बीमारी से पीडित है जिसमें PIK3CA नामक एक जनेटिक म्यूटेशन की वज़स से उनके पैर असमान्य और बेडॉल तरीके से बढ़ गए हैं साथ साल की उम्र में डॉक्टर ने उनका एक पैर काटने की बात कही लेकिन उनकी मा इसके लिए तयार नहीं हुई क्योंकि वो चाहती थी कि उनकी बेटी जितना संभव हो सामान्य जीवन बिताए 2010 में सेलर्स ने अपना एक पैर कटवा दिया ताकि उसकी ग्रोथ रुख सके लेकिन वो फिर भी बढ़ता रहा नंबर साथ पे हैं मारिय क्रिस्टनना जानते हैं उनके बारे में मारिय क्रिस्टनना ने खुद को और दुनिया को यह दिखाने के लिए कि वो एक स्ट्रॉंग वमन है यह रास्ता अपनाया सालों की घरेलू हिंसा और फिर असफल शादी के बाद मारिय ने अपने चहरे पर टैटू गुदवाए जगा जगा पियर्सिंग करवाने के साथ ही उन्होंने माते पर सिंग की तरह के इंप्लांटेशन भी करवाए ड्रागन लेडी और वेंपायर विमन के नाम से मशूर मारिय पेशे से वकील भी है वो घरेलू हिंसा की शिकार औरतों की मदद करती है आठवे स्थान पर है अनेटा फ्लोर चेक अनेटा फ्लोर चेक को दुनिया की सबसे मजबूत औरत के रूप में जाना जाता है उन्होंने वर्ल्ड स्ट्रॉंगेस्ट विमन का खिताब सबसे जादा बार जीता है 1982 में पोलेंड में जन्मी अनेटा फिगर स्केटिंग जैसे दूसरे स्पोर्ट कॉम्पटिशन में भी अच्छा प्रदेशन कर चुकी है वो एक वयस कुरुष को बहुत आसानी से हातों से उठा कर अपने सर के उपर तक ले जा सकती है है ना सिरियस्ली स्ट्रेंज? जी हाँ दोस्तों आप जानेंगे नौवी और आखरी महिला के बारे में 21 साल की जोती आमगे दुनिया की सबसे छोटी महिला है दोफोट, छे हिंज की जोती, एकेंड्रोफलेसिया यानि बौनेपन के एक प्रकार से पीडित है और उमिर नहीं है कि उनकी हाइट अब और बड़ेगी वैसे जोती के मामले में अच्छी बात यह है कि इस बिमारी से पीडित होने के बाद भी उनके शरीर का विकास काफि सामानुपाती ढंक से हुआ है इस बिमारी से पीडित अधिकतर लोगों के साथ ऐसा नहीं होता और उन्हें काफि कटना ही होती है जोती कहती है कि उनका कद उनके लिए काफी फाइदे मन है क्योंकि इसी वज़र से वो जापान और यूरोप सही कई दूसरे देश घुम चुकी है जी हाँ दोस्तो ऐसे ही रोमान्चक घटनाए और लोगों के बारे में जानने के लिए जुड़े रहे सिरियसली स्ट्रेंज के साथ लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और अगर आपने अभीतर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद करें